किसानों ने आज देश भर में Chakka Jam का ऐलान किया है। हालांकि किसानों ने Delhi-NCR को इससे बाहर रखा है, लेकिन फिर भी Delhi Police अलर्ट मोड पर है। 26 January को हुई हिंसा को लेकर Police इस बार कोई भी ढिलाई बरतने के मूड में नहीं है। Delhi Police ने सिंघू और Ghazipur Border पर सुरक्षा के खास इंतजाम किए हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, Haryana और Punjab के लाखों किसान दिल्ली की अलग-अलग सीमाओं पर पिछले 75 दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले कई सालों से दिल्ली देश की राजधानी तो है ही, साथ ही ये देश का दिल भी है। लेकिन इस दिल की धड़कन को प्रभावित करने में Jat Land की भूमिका हमेशा से रही है। अनेक घटनाएं साक्षी है कि यहाँ की राजनीति में जब भी कोई बड़ा परिवर्तन हुआ है, उसकी नींव दिल्ली के इर्द गिर्द के करीब 300-400 किलोमीटर के दायरे में बसे Jat Land में रखी जाती है। वर्तमान किसान प्रदर्शन फिर एक ऐसा ही संकेत देता प्रतीत हो रहा है कि यह देश की राजनीति को नया मोड़ दे सकता है। ऐसा विश्वास करने के कई आधार हैं और उसे ही समझते हैं। जाटलैंड का मानना है कि असली भारत गांव में बसता है। खेत को मंदिर, किसानों को भगवान और अपने बाहुबल को आध्यात्म मानने वाला जाट समुदाय शांतिकाल में हल फावड़ा और युद्ध के समय तलवार धागे के इस्तेमाल में ये समुदाय निपुण है। जाटलैंड की सियासत से शीर्ष सत्ता तक का सफर। देश को पहला किसान प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के रूप में साल उन्नीस सौ उन्यासी में मिला। उनके एक साधारण वकील से लेकर सत्ता के शीर्ष तक पहुंचने की कहानी भी किसान राजनीति से शुरू होती है। आज भी मुलायम सिंह यादव, चौधरी अजीत सिंह जैसे नेता जाटलैंड की विरासत है। राजस्थान में राजा रजवाड़ों के शोषण के विरुद्ध क्रांति। राजस्थान में खानदानी शासकों के विरुद्ध भी जाटों ने ही बिगुल बजाया। 1934 में जाट सभा की ओर से हुए सीकर आंदोलन का सूत्रपात हुआ। इसमें करीब 1 लाख लोग शामिल हुए थे। महाराजा सीकर को खून खराबा टालने के लिए अंग्रेजों की शरण लेकर जाटों से भूमि अधिकार संबंधी समझौता करना पड़ा था। Punjab की राजनीति में जाटों की धमक। देश विभाजन से पहले संयुक्त Punjab में पाकिस्तान वाला Punjab, हमारा वर्तमान Punjab, Haryana और हिमाचल सम्मिलित था। इस क्षेत्र में भी जाटों का अहम स्थान था। बहरहाल पिछले 75 दिनों से राजधानी के चारों ओर टिकरी, सिंघू, Ghazipur बॉर्डर्स पर चल रहा Kisan Aandolan शुरू हुआ Punjab से। यह सही है कि उसमें Punjab की सभी किसान जातियां शामिल हैं, लेकिन सर्वाधिक तादाद जाटों की है। उसका दूसरा सहयोगी बना Haryana के जाट और तीसरा अंश आया पश्चिमी उत्तर प्रदेश से। Bureau report, the Fact India.